जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, तो फिर आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के या फिर दोनों ही तरीके से। और दोनों का ही लिंक मैंने अलग-अलग इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो फिर चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
But my administration will aggressively defend the right of every American to live in safety and in peace. We're gonna have a safe country again. We gotta get, we gotta get him out fast. The biggest problem is what he's saying to Russia, China, to Kim Jong-un, North Korea. What he's saying to these countries, they're laughing at us. They can't believe this has happened to America on day one.
Taliban की तरफ से फिलिस्तीन में अफगान लड़ाके भेजने की खबर पिछले दो तीन दिन से सोशल मीडिया पर चल रही है। अलग-अलग एक्स हैंडलों से ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान की taliban हुकूमत ने iran से कहा है कि वो israel से लड़ने के लिए अपने लड़ाके देने के लिए तैयार है। दोस्तों, ये बिल्कुल झूठी खबर है। इस झूठ को ऐसे हैंडल फैला रहे हैं जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं। taliban हुकूमत के फॉरेन मिनिस्टर और ईरानी फॉरेन मिनिस्टर के बीच जो फोन पर बात हुई है वो म्यूचुअल कोऑपरेशन बढ़ाने पर फोकस थी। फिलिस्तीन मामले पर taliban ने पहले जो कहा है और iran के साथ कुछ वक्त पहले की एक दूसरी बातचीत में जो कहा गया था वो ये है कि फिलिस्तीनियों को इंसाफ मिलना चाहिए और जनसंहार रुकना चाहिए। आपको बता दूं कि taliban से जुड़े किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पर या किसी मिनिस्टर या स्पोक्स पर्सन के हैंडल से लड़ाके भेजने की कोई बात नहीं कही गई है और अफगानिस्तान के किसी अखबार ने भी ऐसा कुछ नहीं लिखा है। वहीं दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान में taliban के तरफ से अफीम की खेती और धंधे को चौपट कर देने से अमेरिका की कुखिया सीआईए ऐसे सदमे में है कि पिछले कुछ वक्त से थोड़ी-थोड़ी देर में ऐसे आर्टिकल्स पब्लिश करे जा रहे हैं जिसमें अफीम पाबंदी को गरीबी बढ़ने से जोड़ दिया गया है, पर किसी आर्टिकल में ये नहीं लिखा जा रहा है कि अफगानिस्तान की कितनी दौलत अमेरिका ने दबा रखी है।
अब सबसे अहम और दिलचस्प बात यह है कि ये आर्टिकल्स ऐसे इंस्टीट्यूशन ने छापा है जिनके नाम में पीस जुड़ा हुआ है। ये वेस्ट के दोहरे कैरेक्टर का एक और एग्जाम्पल है जो सामने आया है। खैर, दोहरे कैरेक्टर से याद आया फ्रांस। दोस्तों, नाइजर ने फ्रांस की न्यूक्लियर फ्यूल कंपनी ओरानो का लाइसेंस रद्द कर दिया है। नॉर्दर्न नाइजीरिया का इमोरा रेन खदान दुनिया के सबसे बड़े यूरेनियम खदानों में से एक है। यहाँ दो लाख टन यूरेनियम होने का असेसमेंट है। इस कंपनी को यहाँ 2015 में ही खनन शुरू करना था, पर वो लाइसेंस लेकर बैठी हुई थी। ओरानो के पास एक और खदान है। आपको बता दूं कि नाइजर का मिनरल लेकर फ्रांस और यूरोप में चमक दमक रहती है, पर नाइजर में अंधेरा और गुर्बत है। पॉपुलर मिलिट्री सत्ता आने के बाद वहां हालात बदल रहे हैं और फ्रांसीसी इंपीरियलिज्म खत्म हो गया है। शॉर्ट में मैं आपको बता दूं कि नाइजर में फ्रांस के सेमी इंपीरियलिज्म का फॉर्मल एंड 22 दिसंबर 2023 में हो गया था। अब नाइजर में कोई फ्रांसीसी सैनिक नहीं है। इस देश को फ्रांस ने सवा सौ साल से लूटा है। अभी तक तीन यूरेनियम खदानें फ्रांसीसी कंपनी के हाथ में थीं। फ्रांस इस यूरेनियम से अपनी और यूरोपियन यूनियन को रोशनी से नहलाता था, पर इसके बदले नाइजर को मामूली रकम देता था। यूरेनियम के अलावा नाइजर के पास सोना और तेल भी है, कुछ और बेशकीमती मिनरल्स भी हैं, पर तकरीबन 2.44 करोड़ की आबादी वाले इस मुल्क में 40 परसेंट लोग भयंकर गरीबी में जिंदगी बसर करते हैं। दोहरे कैरेक्टर की कुछ और हकीकत जान लें। नाइजर में यूरेनियम के खनन का 50 परसेंट से ज्यादा फ्रांस जाता है। उसी से फ्रांस के बिजली बनाने वाले न्यूक्लियर प्लांट्स चलते हैं। यूरोपियन यूनियन के कुल यूरेनियम इंपोर्ट का तकरीबन 24 परसेंट नाइजर से आता है। फ्रांस में जलने वाले हर तीसरे बल्ब की एनर्जी नाइजर से आती है, पर नाइजर के 80 परसेंट घरों में बिजली नहीं है। खैर, अब नाइजर की नई फौजी सरकार ने फ्रांस को यूरेनियम और सोना एक्सपोर्ट करने पर रोक लगा दी है। बुर्किना फासो और माली के साथ अब नाइजर में फ्रांस के सेमी इंपीरियलिज्म का खात्मा इस वक्त की सबसे बड़े इवेंट्स में से एक है। वैसे अहम इवेंट से याद आया जून 1941 की हिस्ट्री। दोस्तों, 22 जून 1941 को इतिहास का सबसे बड़ा फौजी हमला हुआ था, जो नाज़ी जर्मनी ने सोवियत यूनियन पर किया था। उस दिन संडे था। नाज़ियों ने इस हमले का नाम ऑपरेशन बारबरोसा रखा था। ये नाम फ्रेडरिक बारबरोसा नाम के बारहवीं सदी के रोमन हुक्मरान के नाम पर रखा गया था, जो क्रूसेडर हुआ करते थे, जो जेरूसलम पर कब्जे के लिए लड़ाई करता था। वो जर्मनी, इटली और कुछ दूसरे प्रदेशों का राजा भी था।
ऑपरेशन बारबरोसा इतिहास का सबसे भयानक हमला भी था। नाज़ियों ने यूक्रेन का बड़ा हिस्सा जीता था और मॉस्को तक जा पहुंचे थे। बड़ी तादाद में सोवियत सैनिक और सिटीजन्स का कत्लेआम हुआ था। दस लाख से ज्यादा यहूदियों को मारा गया था। पर इस भयंकर तबाही के बावजूद दिसंबर में मॉस्को की लड़ाई ने पासा पलट दिया था और उसके बाद सोवियत यूनियन की ग्रेट रेड आर्मी आगे बढ़ती गई और 1945 में बर्लिन में हिटलर के बिल तक जा पहुंची। बारबरोसा 1190 में नदी में डूबकर मर गया था और उसकी सेनाएं बिखर गई थी। हिटलर ने अपने बंकर में खुदकुशी कर ली थी। फिर जर्मनी की संसद पर लाल झंडा लहराया गया था। खैर, अब राष्ट्रपति putin की नॉर्थ कोरिया और वियतनाम दौरे के दौरान वेस्टर्न मीडिया ने लगातार ये लिखा है कि रूस दुनिया में अलग थलग पड़ गया है। असल में वेस्टर्न मीडिया को वेस्ट ही दुनिया लगती है, जबकि सच ये है कि 45 मुल्कों ने रूस पर फाइनेंशियल सैंक्शन लगाया है, जिनमें यूरोपियन यूनियन के वो मुल्क भी शामिल हैं जो ऐसा नहीं करना चाहते थे, पर यूरोपियन यूनियन के दबाव में कर रहे हैं। पाबंदियों के बावजूद यूरोप महंगे दाम पर रूसी तेल और गैस खरीद रहा है। वेस्ट के बहुत सारे ब्रांड सस्ते दाम में सामान इधर उधर से रूस भेज रहे हैं। रूसी इकोनॉमी यूरोप में सबसे ज्यादा रफ्तार से बढ़ने वाली इकोनॉमी बन चुकी है। परचेजिंग पावर के बेस पर रूस चौथी बड़ी इकोनॉमी है और अमेरिका का पिछलग्गू जापान उससे पीछे हो चुका है। बहरहाल सिर्फ उनतीस देश यूक्रेन के नाज़ियों को हथियार दे रहे हैं। खैर, अब यूक्रेन के हालात ये है कि वहां प्राइवेट सेक्टर को सरकारी कंपनियों को बेचकर लड़ाई के लिए दौलत जुटाना पड़ रहा है। खैर, जुटाना असल में बहाना है। जनता की प्रॉपर्टी दौलतमंदों को देना लूट का नया चैप्टर हो चुका है। अब तो वहां लड़ने के लिए यंगस्टर्स भी नहीं बचे हैं, बहुत सारे दूसरे मुल्कों में चले गए हैं या फिर छुप गए हैं। सड़क पर जो भी दिखता है उसे पकड़कर मोर्चे पर भेजा जा रहा है।
But my administration will aggressively defend the right of every American to live in safety and in peace. We're gonna have a safe country again. We're gonna have a safe country again. For that same reason, we will end Biden migrant crime. New category, it's a vicious crime. I told Dana White of UFC, I said, here's what we're gonna do. You know, these are tough cookies coming into our country, coming with prisons and mental institutions. I said to Dana White, UFC, he's got a big fight going on right now. He's a good friend of mine. You know what he said the other day? They said, who's the toughest person you've ever met? He said, definitely Donald Trump. He said, Donald Trump. How about that? But I said, Dana, Dana, I have an idea for you to make a lot of money. You're going to go and start a new migrant fight league. Migrants, only migrants. And then at the end of the year, the champion migrant is going to fight your champion. And I hate to tell you, Dana, I think the migrant might win. That's how tough they are. These are not, this is not a normal situation. This is not, oh, isn't it wonderful? These wonderful people. These people are drug dealers, gang members, killers in so many different ways. No. And we probably have 18 million. We'll have 20 million by the time we get this guy out of there. But we got to get him out fast. We got even bigger problems. We got to get we got to get him out fast. The biggest problem is what he's saying to Russia, China, to Kim Jong-un, North Korea. What he's saying to these countries, they're laughing at us. They can't believe this has happened to America. On day one, I will seal the border, stop the invasion, and send Joe Biden's illegal aliens the hell back home. Day after day, week after week, Joe Biden is releasing illegal criminals into our communities to rape, pillage, plunder, and to kill.
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिल जाए। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो फिर आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के। और दोनों का ही लिंक मैंने अलग-अलग इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।